नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel learn from home पर। दोस्तों, बिहार एसएससी के लिए जो है हम लोग जीके जीएस की तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से कर रहे हैं। प्रस्तुत पुस्तक जो है आरबीडी पब्लिकेशन की है और इससे पहले हमने प्रैक्टिस सेट वन को कंप्लीट कर लिया है पूरी तरह से व्याख्या के साथ, और आज हमारा प्रैक्टिस सेट दो है। यह पुस्तक खान सर के मार्गदर्शन में तैयार की गई है। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास में हम लोग प्रैक्टिस सेट टू को पूरे विस्तार के साथ पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे। इसमें पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पुरातात्विक स्थल की सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित नहीं है? तो इसमें से जो बालाकोट, लोथल और कालीबंगा है, ये तो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है। लोथल जो है दोस्तों, यह वर्तमान गुजरात के अहमदाबाद के निकट है और यह एक बंदरगाह के रूप में विकसित था। कालीबंगा की बात करें तो यह वर्तमान में हनुमानगढ़ राजस्थान के निकट स्थित है। उपरोक्त विकल्पों में से जो रोम दिया गया है, यह सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल नहीं है। रोम जो है दोस्तों, यह इटली की राजधानी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय बौद्ध परिषद कहाँ हुई थी? तो द्वितीय बौद्ध परिषद वैशाली में हुई थी, इसको आप ध्यान में रखेंगे। बौद्ध संघ के अंतर्गत कुछ कुल जो है छह बौद्ध परिषदें आयोजित की गई थी। बौद्ध परिषद सर्वकामिनी की अध्यक्षता में आयोजित हुई थी और इसका आयोजन राजा कालाशोक के संरक्षण में वैशाली में हुआ था तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में। इसी बौद्ध परिषद में बुद्ध के अनुयायी जो है दो भागों में विभाजित हो गए थे। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? तो जॉर्ज यूल जो थे दोस्तों, जॉर्ज यूल, ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अंग्रेज अध्यक्ष थे। इन्होंने 1888 ईस्वी में, ईस्वी भी आपको ध्यान में रखना होगा, 1888 ईस्वी के इलाहाबाद अधिवेशन में कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता प्राप्ति से पूर्व भारत में आए ब्रिटिश कमीशनों में से श्वेत कमीशन किसे कहा गया? तो श्वेत कमीशन दोस्तों कहा गया है साइमन कमीशन को। साइमन कमीशन की नियुक्ति जो है 8 नवंबर 1927 में की गई थी और इस कमीशन में सात अंग्रेज अधिकारियों को शामिल किया गया था। इसमें एक भी भारतीय सदस्य नहीं बनाया गया था, इसी कारण इसे श्वेत कमीशन कहा गया था, व्हाइट मैन कमीशन। ठीक है, इसकी स्थापना जो है 1927 में हुई थी, 1927 में, 8 नवंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश भारत के किस गवर्नर जनरल ने स्थानीय सरकार की स्थापना के लिए पहल की थी? तो ये है लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन ने सर्वप्रथम समाचार पत्रों की स्वतंत्रता को बहाल करते हुए 1882 में 1882 ईस्वी में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को समाप्त कर दिया था। लॉर्ड रिपन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य स्थानीय स्वशासन की शुरुआत, जिसकी संवैधानिक बुनियाद स्वतंत्रता के बाद तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन के अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में रखी गई थी। ठीक है, इसको भी आप ध्यान में रखेंगे। जो भी मैं एक्स्ट्रा फैक्ट बताता चलता हूँ ये काफ़ी उपयोगी है। अगला प्रश्न है, रविंद्रनाथ टैगोर ने निम्नलिखित में से किस देश का राष्ट्रगान लिखा था? तो ये तो दोस्तों है बांग्लादेश। बांग्लादेश का राष्ट्रगान रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था। बांग्लादेश का राष्ट्रगान जो है आमार सोनार बांग्ला है, जिसे 1905 में 1905 तो 1905 में बंगाल के पहले विभाजन के समय लिखा गया था और 1971 के बांग्लादेश के विभाजन के दौरान इसे बतौर राष्ट्रगान स्वीकार किया गया। यह बंगला भाषा में लिखा गया है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विलियम बेंटिक द्वारा निम्न में से किस सुधारक उपाय को लागू नहीं किया गया था? तो इसमें से जो दासता का अंत है दोस्तों, दास प्रथा का अंत विलियम बेंटिक ने नहीं करवाया था। भारत में ब्रिटिश शासन के समय 1843 ईस्वी में 1843 में जो है इस प्रथा को बंद करने के लिए एक अधिनियम पारित कर दिया गया था। बाकी जो काम है ठगों का दमन, सती प्रथा का अंत और धर्म में परिवर्तन के कारण असमर्थताओं को दूर करना, ये सभी जो है लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा देश द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान धुरी राष्ट्र गुट का सदस्य नहीं था? तो इसमें से जो चीन है दोस्तों, चीन द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान धुरी राष्ट्र गुट का सदस्य नहीं था। द्वितीय विश्व युद्ध जो है उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर के 1945 तक चला था, ठीक है। और इस युद्ध में विश्व दो भागों में, मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र में बट गया था। यह युद्ध इतिहास का सबसे ज्यादा घातक युद्ध साबित हुआ। इस युद्ध में हेलीकॉप्टर और परमाणु हथियारों का इस्तेमाल किया गया था, जिससे पाँच से सात करोड़ लोगों ने जान गंवाई थी। अगला प्रश्न है हमारा, शिकागो में अठारह सौ तिरानवे में विश्व धर्म संसद में किसने भाग लिया था? तो इसमें भाग लेने वाले थे स्वामी विवेकानंद। शिकागो में जो अठारह सौ तिरानवे में विश्व धर्म सांसद हुआ था, इसमें विवेकानंद ने भाग लिया था। स्वामी विवेकानंद ने भाषण की शुरुआत मेरे अमेरिकी भाइयों और बहनों से की तो पूरा हॉल तालियों की आवाज से गूंज उठा। इस भाषण ने भारत की छवि को दुनिया में मजबूत किया। इन्होंने विश्व धर्म संसद के दौरान भाषण देकर भारत की पहचान को विश्व में स्थापित किया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको जो है संविधान सभा का उपाध्यक्ष चुना गया था? तो ये चुना गया था दोस्तों एच सी मुखर्जी को। इनका पूरा नाम है हरेंद्र कुमार मुखर्जी। इन्हें जो है भारतीय संविधान सभा के उपाध्यक्ष के तौर पर चुना गया था और भारत के गणतंत्र बनने के पश्चात पश्चिम बंगाल के प्रथम राज्यपाल के रूप में इनको चुना गया था। और 1956 में जो है इनकी मृत्यु हो गई थी 1956 में। इन बातों को भी आप ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न है, किसको जो है भारत के संविधान का वास्तुकार माना जाता है? तो भारत का संविधान का जो वास्तुकार माना जाता है ये बी आर अंबेडकर को माना जाता है। भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान का निर्माता कहा जाता है। उन्होंने ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्षता की थी और उसी समिति ने संविधान की रचना की थी। ये एक लोकप्रिय भारतीय अर्थशास्त्री, राजनीतिज्ञ और समाज सुधारक थे।
30 सितंबर 1956 को अंबेडकर ने अनुसूचित जाति महासंघ को समाप्त करके रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया की घोषणा की थी। ये एक इंपॉर्टेंट बात है, इसकी तिथि आप चाहें तो नोट कर सकते हैं। 30 सितंबर 1956 को जो है इन्होंने अनुसूचित जाति महासंघ को समाप्त कर दिया था और उसके स्थान पर रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया की घोषणा की थी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कानून बनाने की निर्धारित प्रक्रिया काफी हद तक किसके संविधान द्वारा प्रभावित है? तो ये जो है संयुक्त राज्य अमेरिका से प्रभावित है। भारतीय संविधान में कानून बनाने की निर्धारित प्रक्रिया काफी हद तक संयुक्त राष्ट्र अमेरिका से मिलती जुलती है। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के संविधान से भारत के न्यायाधीशों की नियुक्ति, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, मौलिक अधिकार और उपराष्ट्रपति का पद आदि प्रावधान लिए गए हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे राज्य के नीति निदेशक तत्वों की सूची में सम्मिलित नहीं किया गया है? तो इसमें से जो धार्मिक अधिकार है दोस्तों, धार्मिक अधिकार को छोड़कर बाकी सभी राज्य को जो है राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत में शामिल किया गया है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जो है एक मौलिक अधिकार है। नीति निदेशक सिद्धांत भारत के संविधान के भाग चार में वर्णित है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। और यह आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के मौलिक अधिकार नहीं है? तो इसमें से जो दोस्तों काम करने का अधिकार है, ये भारतीय नागरिकों के मूल अधिकार, समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार, संवैधानिक अधिकार प्राप्त है। काम करने का अधिकार जो है मौलिक अधिकार नहीं है और बाकी सभी जो है इसमें ये मौलिक अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या है? तो भारत के प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु आयु जो है ये 25 वर्ष निर्धारित किया गया है, लेकिन अधिकतम आयु का वर्णन जो है संविधान में नहीं किया गया है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति जो है राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है।
प्रधानमंत्री जो होता है दोस्तों, ये लोकसभा के बहुमत दल का नेता होता है, इसको ध्यान में रखिएगा। लेकिन प्रधानमंत्री संसद के किसी भी सदन का सदस्य हो सकता है। ठीक है? अगला प्रश्न है हमारा, नगर निगम का, सॉरी, अगला प्रश्न है हमारा, लोकसभा का प्रथम अधिवेशन किस वर्ष आयोजित किया गया था? लोकसभा का जो पहला अधिवेशन हुआ था ये उन्नीस सौ बावन में आयोजित किया गया था। लोकसभा का पहला सत्र जो है 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को हुआ था और सबसे अधिक सीट जीतने वाली पार्टी कांग्रेस थी। कम्युनिस्ट पार्टी और सोशलिस्ट पार्टी को 12 सीटें मिली थी और इस सरकार ने पूरे पाँच वर्ष का कार्यकाल को पूरा किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नगर निगम का अध्यक्ष कौन होता है? तो नगर निगम का जो अध्यक्ष होता है दोस्तों, ये महापौर होता है। नगर निगम का अध्यक्ष जो है महापौर होता है और जो कि पंचायती राज व्यवस्था के तहत सीधे राज्य सरकार के साथ बातचीत करता है। यह जिले का प्रशासनिक अधिकारी होता है। जिले में स्थित छोटे शहरों में नगर पालिका तथा बड़े शहरों में एक नगर निगम होता है। इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन थी? तो ये थी दोस्तों मीरा कुमार। भारत की पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष मीरा कुमार थी, जो कि दो 2009 से लेकर के 2014 तक लोकसभा अध्यक्ष रही थी। 2009 से 2014 तक। लोकसभा के अध्यक्ष चुनाव की तिथि राष्ट्रपति द्वारा तय की जाती है। लोकसभा के अध्यक्ष का चुनाव जो है एब्सोल्यूट मेजोरिटी द्वारा किया जाता है। अध्यक्ष के पास वोट देने का अधिकार नहीं होता है इसमें। अगला प्रश्न है हमारा, भारतीय संविधान में वह संशोधन जिसने मतदान की आयु को 21 वर्ष से 18 वर्ष तक घटा दिया। तो ये जो है दोस्तों इकसठवां संविधान संशोधन था। संशोधन इकसठवें से मतदान की आयु को 21 से घटा करके 18 वर्ष कर दिया गया। संविधान की रचना के समय मतदान की आयु 21 वर्ष थी। इस संशोधन के बाद ही चुनाव आयोग में मुख्य चुनाव आयुक्त के अलावा दो और चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करने का प्रावधान बना। इसको भी साथ में ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपनी धुरी पर पृथ्वी के घूर्णन की दिशा क्या है? तो पृथ्वी की घूर्णन की दिशा जो है पश्चिम से पूर्व की ओर है। पृथ्वी अपनी धुरी पर सदैव पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। इसी गति को घूर्णन गति कहा जाता है। जब पृथ्वी एक पूरा चक्कर लगा लेती है तो एक दिन होता है। पृथ्वी जिस धुरी और अक्ष पर घूमती है वह काल्पनिक रेखा कहलाती है। पृथ्वी अपने कक्ष तल के साथ जो है साढ़े छियासठ डिग्री का जो है अक्ष बनाती है और पृथ्वी का यह अक्ष सदैव जो है एक ओर झुका हुआ रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्योंगयांग जो है किस देश की राजधानी है? ये जो है दोस्तों उत्तरी कोरिया की राजधानी है। प्योंगयांग जो है उत्तर कोरिया की राजधानी है। यह एक एशियाई देश है। प्योंगयांग जो है सबसे बड़ा शहर है। इस देश की मुद्रा ऑन है। उत्तर कोरिया में एक दलीय शासन पद्धति है। 2019 में किम जोंग जो है, किम जोंग उत्तर कोरिया के तानाशाह शासक थे। और जो इसमें मंगोलिया दिया गया है दोस्तों, मंगोलिया की राजधानी उलान बटोर है और इसकी मुद्रा जो है तुगरिल है, इसको भी साथ में ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल की ओजोन परत निम्न में से मुख्यतः किसके द्वारा नष्ट हो रही है? तो वायुमंडल की जो ओजोन परत नष्ट हो रही है ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन के वजह से नष्ट हो रही है। ओजोन गैस की सघनता अपेक्षाकृत अधिक होती है। ओजोन परत के कारण ही धरती पर जीवन संभव है। ओजोन परत सूर्य के उच्च आवृत्ति के पराबैंगनी प्रकाश को तिरानवे से लेकर के निन्यानवे प्रतिशत तक इसकी मात्रा को जो है ओजोन पर, परत जो है अवशोषित कर लेती है, जो कि जीवन के लिए काफी हानिकारक है। अगला प्रश्न है, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम अक्षांश क्या है? तो इसका जो दक्षिणतम अक्षांश है दोस्तों आठ डिग्री चार मिनट नॉर्थ अक्षांश। भारत की मुख्य भूमि जो है आठ डिग्री चार से लेकर के सैंतीस डिग्री छह उत्तरी अक्षांश और अड़सठ डिग्री सात से लेकर के संतानवे डिग्री पच्चीस पूर्वी देशांतर के बीच स्थित है। और जमीन सीमाओं की लंबाई की बात करें तो जमीन सीमा जो है पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर तक है। उत्तर से दक्षिण तक इसकी लंबाई जो है तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर है, इसको भी ध्यान में रखिएगा।
ये उत्तर से दक्षिण की लंबाई है और अगर पूरब से पश्चिम की लंबाई की बात हो तो 2933 किलोमीटर इसकी पूरब से पश्चिम में लंबाई है। अगला प्रश्न है, भारतीय हिमालयी क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो भारतीय हिमालय की जो सबसे ऊंची चोटी है ये कंचनजंगा है। भारत में हिमालय क्षेत्र की सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा है। इसी पर ही विश्व की सबसे ऊंची चोटी पर स्थित बायोस्फीयर रिजर्व भी है, तो इसको भी आप ध्यान में रखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोदावरी नदी का उद्गम स्थल किस राज्य में है? तो गोदावरी का जो उद्गम है दोस्तों यह महाराष्ट्र में है। गोदावरी नदी का उद्गम स्थल महाराष्ट्र का त्र्यंबकेश्वर है। पैनगंगा, इंद्रावती, सबरी, मंजू लाबेन, गंगा एवं वर्धा, ये सभी जो है गोदावरी की सहायक नदियां हैं। इसे दक्षिण गंगोत्री के नाम से भी जाना जाता है और यह बंगाल की खाड़ी में गिरती है, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्णा नदी जल विवाद से संबंधित राज्य कौन सा है? तो कृष्णा नदी जल विवाद से संबंधित राज्य जो है दोस्तों यह है महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक। कृष्णा नदी मुख्य रूप से महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में बहती है। सिंचाई के लिए पानी की मात्रा को लेकर के इन राज्यों के मध्य विवाद बना हुआ रहता है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, कारक जो जलवायु को प्रभावित नहीं करता है वह कौन सा है? तो इसमें से जो पृथ्वी की परिभ्रमण गति है, पृथ्वी की परिभ्रमण गति जलवायु को प्रभावित नहीं करता है। बाकी अक्षांश, समुद्र से दूरी और पृथ्वी की परिक्रमण गति जो है ये सभी जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, काली मिट्टी को और किस नाम से जाना जाता है या किस और भी क्या कहते हैं ये बताना है। तो काली मिट्टी को दोस्तों रेगुर भी कहा जाता है, इसको ध्यान में रखिएगा। इसमें पोटास की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है जो कि कपास की खेती के लिए उपयुक्त मानी जाती है। काली मिट्टी का रंग टिटेनिक फेरस मैग्नेटाइट एवं जीवाश्म की उपस्थिति के कारण ही काला होता है। काली मिट्टी का निर्माण चट्टानों के दो वर्ग दक्कन ट्रैप और लौहमय नीस और शिस्ट से हुआ है। इन बातों को भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलग अलग किस्म की फसल को उसी जमीन में बारी बारी से उगाना यह तकनीक रूप से क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है दोस्तों फसल प्रत्यावर्तन। अलग अलग किस्म की फसल को उसी जमीन पर बारी बारी से उगाना फसल प्रत्यावर्तन कहलाता है। भारत में यह प्रमुख रूप से कृषि के लिए उपयोग किया जाता है और यह व्यावसायिक कृषि का ही एक रूप है, जहां फसलों को लाभ पहुंचाने के लिए ही कृषि की जाती है। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित राज्यों में से किसकी सबसे कम जनसंख्या है? सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य बताना है। तो सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य जो है सिक्किम है। सिक्किम राज्य में सबसे कम जनसंख्या है। दुनिया की सबसे ऊंची चोटी जो कंचनजंगा है, यह सिक्किम के उत्तर पश्चिमी भाग नेपाल की सीमा पर है। साथ में इसको भी ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न है, किस अर्थशास्त्री के अनुसार अर्थशास्त्र मनुष्य के भौतिक कल्याण का अध्ययन है? तो ये जो है दोस्तों एडम स्मिथ के अनुसार है। एडम स्मिथ के अनुसार अर्थशास्त्र मनुष्य के भौतिक कल्याण का अध्ययन है। इसकी प्रथम पुस्तक the theory of moral sentiment सत्रह सौ उनसठ में प्रकाशित हुई थी, 1759 में। यह प्रतिवादी और आशावादी अर्थशास्त्री थे। इन्हें अर्थशास्त्र का जनक भी कहा जाता है। इनका मूलभूत ग्रंथ जो है वेल्थ ऑफ नेशन है, इसको ध्यान में रखिएगा एडम स्मिथ को। अगला प्रश्न है, व्यष्टि अर्थशास्त्र का संबंध किससे है? तो व्यष्टि अर्थशास्त्र जो है दोस्तों, इसका संबंध है व्यक्तिगत आर्थिक एजेंटों के व्यवहार से और संपूर्ण अर्थव्यवस्था की समझ से। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए तथा बी दोनों। ठीक है, व्यष्टि अर्थशास्त्र का संबंध जो है व्यक्तिगत आर्थिक एजेंटों के व्यवहार से और संपूर्ण अर्थव्यवस्था की समझ से है। व्यष्टि अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र की एक शाखा है। यह अध्ययन करती है कि किस प्रकार अर्थव्यवस्था के व्यक्तिगत अवयव, परिवार एवं फर्म से उन बाजारों को सीमित साधनों के आवंटन का निर्णय करते हैं जहां वस्तुएं एवं सेवाएं खरीदी व बेची जाती है। ठीक है, अगला प्रश्न है, दुधवा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो दुधवा नेशनल पार्क जो है दोस्तों यह उत्तर प्रदेश में है। दुधवा नेशनल पार्क जो है उत्तर प्रदेश में स्थित है। यह राष्ट्रीय उद्यान विश्व में बाघों और बारहसिंघा के लिए प्रसिद्ध है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। इसे बाघ सुरक्षित क्षेत्र घोषित कर दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने गार्डन सिटी सिद्धांत विकसित किया है? गार्डन सिटी सिद्धांत जो है ये एवेनेजर हावर्ड के द्वारा विकसित किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दोस्तों 8 सितंबर को। 1965 में जो है यूनेस्को ने 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस घोषित किया। इसको पहली बार 1966 में मनाया गया था, 1966 में। इसका उद्देश्य है व्यक्तिगत, सामुदायिक और सामाजिक रूप से साक्षरता के महत्व पर प्रकाश डालना। यह उत्सव दुनिया भर में मनाया जाता है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न है, कौन एक रंग बिरंगा और मंत्रमुग्ध कर देने वाला मेला है जो प्रत्येक वर्ष उत्तर प्रदेश के मेरठ में होली के कुछ दिनों बाद मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों नौचंदी मेला। नौचंदी मेला जो है उत्तर प्रदेश के मेरठ में मनाया जाता है होली के कुछ दिनों के बाद। ठीक है, अगला प्रश्न है, जेनेटिक कोड की खोज किसने की थी? तो जेनेटिक कोड की खोज करने वाले थे हरगोविंद खुराना। कई वर्षों के दौरान मार्शल नीरेनबर्ग, हरगोविंद खुराना, सेवेरो और उनके सहयोगियों ने अनुवांशिक कोड को स्पष्ट किया, यह दिखाते हुए कि उनके चार अक्षर वर्णमाला के साथ न्यूक्लिक एसिड प्रोटीन में 20 प्रकार के एमिनो एसिड के क्रम को कैसे निर्धारित करते हैं। तो इन बातों की व्याख्या जो है इसमें थी। अगला प्रश्न है हमारा, श्वेत रक्त कणिका का क्या मुख्य कार्य है? तो श्वेत रक्त कणिकाएं जो होती है दोस्तों रक्त में पाई जाती है। रक्त में ऐसे कई सारे कणिकाएं पाई जाती है, जैसे कि लाल रक्त कणिका, श्वेत रक्त कणिका, प्लेटलेट्स आदि। तो जिसमें श्वेत रक्त कणिका का काम है संक्रमण से लड़ना। यह किसी भी प्रकार की संक्रमित पदार्थ से शरीर को बचाती है। लाल रक्त कोशिका जो है ऑक्सीजन का वहन करती है। ठीक है, आइए इसका ऑप्शन को देख लेते हैं।
तो श्वेत रक्त कणिका का मुख्य कार्य हो जाएगा संक्रमण से लड़ना, ठीक है। अगला प्रश्न है, पौधों में पानी और पोषक तत्वों के परिवहन के लिए संवहनी डैश उत्तक को कहा जाता है। तो ये जो संवहनी डैश उत्तक है दोस्तों, इसे कहा जाता है जाइलम। जल में संवहन में, जल के संवहन में दोस्तों जाइलम प्रमुख भूमिका अदा करता है। जाइलम एक ऐसा जटिल अस्थायी उत्तक है जो कि संवहन बंडल के भीतर पाया जाता है। पौधों में पाए जाने वाले संवहन उत्तकों में से जाइलम एक है और फ्लोएम दूसरा संवहन उत्तक है। जाइलम के भीतर में रसारोहण की क्रिया होती है। चार प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर इसका निर्माण हुआ है और चार प्रकार की जो कोशिकाएं हैं वह है जाइलम तंतु, वाहनिकाएं, वाहिकाएं और जाइलम मृदुतक। तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अम्लीय जठर रस किसके द्वारा स्रावित होता है? अम्लीय जठर रस के स्रावित कहाँ से स्रावित होता है ये बताना है। तो ये जो है दोस्तों आमाशय से स्रावित होता है अम्लीय जठर रस, और आमाशय की पेशीय दीवार के संकुचन द्वारा भोजन अम्लीय जठर रस से पूरी तरह से मिल जाता है, जिसको कि हम लोग काइम कहते हैं। कुछ नवजातों के जठर रस में रेनिन नामक प्रोटीन अपघटनीय एंजाइम होता है, जो दूध को प्रोटीन, दूध के जो प्रोटीन होते हैं उसको पचाने में सहायता करता है। अग्न्याशय केवल पैनक्रेटिक एंजाइम रिलीज करता है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न है हमारा, श्वेत रक्त कणिका का मुख्य कार्य क्या है? तो श्वेत रक्त कणिका जो होती है दोस्तों, इसका मुख्य कार्य होता है संक्रमण से लड़ना। अभी हमने बात की थी कि रक्त में कई तरह की कणिकाएं होती है, जिसमें से श्वेत रक्त कणिका का काम है संक्रमण से लड़ना। तो आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, प्रत्येक वृक्क किन लाखों छोटी नलिकाओं का बना हुआ होता है? तो ये जो बना होता है दोस्तों वृक्काणु अर्थात नेफ्रॉन्स का बना हुआ होता है। नेफ्रॉन गुर्दे से मूत्र उत्पन्न करने वाली कार्यात्मक संरचना है जो कि छाल से लेकर के मज्जा तक फैली हुई है, इसको ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न है, घेंघा किसकी कमी से होता है? तो घेंघा जो है यह होता है आयोडीन की कमी से।
आयोडीन की कमी के कारण सीखने की क्षमता कम हो जाती है और बच्चा मंद बुद्धि का शिकार हो जाता है। इसके अलावा शरीर में आयोडीन की कमी से मुख्य रूप से घेंघा रोग होता है, जिसमें गला फूल जाता है। अमीनो एसिड के साथ मिलकर आयोडीन थायरो थायराइड ग्रंथि को हार्मोन का उत्पादन करने की ताकत देता है। इसको ध्यान में रखिएगा दोस्तों। अगला प्रश्न है, मानव शरीर का कौन सा अंग इंसुलिन पैदा करता है? तो इंसुलिन पैदा करने का काम करता है हमारा अग्न्याशय, ठीक है। अग्न्याशय मानव शरीर में इंसुलिन, ग्लूकागोन, सोमाटोस्टाटिन जैसी जरूरी हार्मोन बनाने वाली अंतःस्रावी ग्रंथि है। इंसुलिन एक प्रकार का हार्मोन है जिसकी कमी से मनुष्य को मधुमेह नामक रोग रोग हो जाता है। मानव शरीर में ग्लूकोज के उपापचय को नियंत्रित करने का काम जो है इंसुलिन ही करता है, ठीक है। तो इन बातों को भी आप ध्यान में रखिएगा दोस्तों, एग्जाम के दृष्टिकोण से ये काफी महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, एड्स क्या है? तो एड्स जो है यह एक घातक मृत्यु रोग है। एड्स एक जानलेवा बीमारी है जो कि मानवीय प्रतिरक्षी अपूर्णता विषाणु यानी एचआईवी के संक्रमण के बाद होती है। एचआईवी संक्रमण के पश्चात मानवीय शरीर की प्रतिरोधक क्षमता घटने लगती है। एड्स का पूर्ण रूप होता है एक्वायर्ड इम्यूनोडिफिशिएंसी सिंड्रोम। और अब तक दोस्तों एड्स का पूर्ण रूप से उपचार जो है संभव नहीं हो सका है, इसलिए इससे बच के ही रहना चाहिए। अगला प्रश्न है, नील हरित शैवाल क्या है? तो ये जो है स्वपोषी होते हैं। नील हरित शैवाल एक जीवाणु फाइलम होता है जो कि प्रकाश संश्लेषण से ऊर्जा का उत्पादन करते हैं। यहाँ जीवाणु के नीले रंग के कारण इसका नाम साइनो से पड़ा है। नील हरित काई वायुमंडलीय नाइट्रोजन यौगिकीकरण करके धान के फसल को आंशिक मात्रा में नाइट्रोजन की पूर्ति भी करता है, ठीक है। तो इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किसको दुग्ध शर्करा भी कहते हैं? तो दुग्ध शर्करा कहलाता है दोस्तों लैक्टोज। दुग्ध शर्करा वह शर्करा है जो कि दूध की बनी चीजों में पाया जाता है और दूध के अंदर लैक्टोज शर्करा पाया जाता है तथा दूध, दही, पनीर जैसी चीजों में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो इसमें से सल्फर डाइऑक्साइड जो है ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है।
सल्फर डाइऑक्साइड गैस एक रंगहीन गैस है जो कि वायु से भरी होती, वायु से भारी होती है। यह गैस बहुत ही तेज गंध वाली होती है। जिन ईंधन में भी सल्फर होता है, जैसे कि कोयला, तेल आदि को जब जलाया जाता है तो इनको जलाने से सल्फर डाइऑक्साइड का निर्माण होता है और जब इस गैस पर दाब लगाया जाता है तो यह गैस द्रव में बदल जाती है और इसका रासायनिक सूत्र होता है दोस्तों SO2, ठीक है। और इसका उपयोग कई प्रकार की खाने की सब्जियों, फलों आदि को सुरक्षित रखने के लिए किया जाता है, ठीक है। इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी सदिश मात्रा है? तो इसमें से सदिश मात्रा जो है दोस्तों यह प्रतिबल है। वह मात्रा जिसके पास दिशा तथा परिमाप दोनों होते हैं, ऐसी मात्रा को सदिश मात्रा कहते हैं। प्रतिबल जो है एक सदिश मात्रा है। वह मात्रा जिसके पास केवल परिमाण होता है और कोई दिशा नहीं होती है, वह अदिश राशि कहलाती है। जैसे कि समय, ऊर्जा, दूरी, कार्य, ये सभी जो है अदिश मात्रा है। अगला प्रश्न है हमारा, एक नैनोमीटर किसके बराबर होता है? तो एक नैनोमीटर जो होता है दोस्तों ये एक गुना दस पे पावर माइनस नौ मीटर के बराबर होता है। विभिन्न घातों के पूर्व लग्न एवं उनके संकेत सूत्र जो है इस प्रकार से व्यक्त किए जाते हैं। तो ये आपको पूरा चार्ट मिलता है, आप बुक में देखे भी होंगे, ये आपको याद रहना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अक्सर इससे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। अगला प्रश्न है हमारा कि जब एक बस अचानक चलना शुरू करती है तो बस के अंदर बैठे यात्रियों को पीछे की तरफ धक्का लगता है। यह उदाहरण न्यूटन के किस नियम को दर्शाता है, ये बताना है। तो ये जो दर्शाता है दोस्तों न्यूटन के गति का पहला नियम को दर्शाता है। न्यूटन की गति का पहला नियम यह दर्शाता है कि अगर कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो वह तब तक विराम अवस्था में रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल न लगाया जाए। यदि वो गतिशील अवस्था में है तो यह तब तक गतिशील रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल लगाकर उसे स्थिर न किया जाए। तो इसी प्रकार जब एक बस अचानक चलना शुरू करती है तो बस के अंदर बैठे यात्रियों को पीछे की तरफ धक्का लगता है। यह न्यूटन की गति के पहले नियम का उदाहरण है, ठीक है। अगला प्रश्न है, आकाश में उड़ते पक्षी में होती है। तो आकाश में उड़ते हुए पक्षी के पास जो है एक ऊंचाई है।
जिसकी वजह से उसमें स्थितिज ऊर्जा होगी, और क्योंकि वह उड़ रहा है यानी उसमें गति भी है तो उसमें गतिज ऊर्जा भी होगी। ठीक है, तो आइए इसके ऑप्शन को देख लेते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा दोनों होगी उड़ते हुए पक्षी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण में पौधे कौन सी गैस का अवशोषण करते हैं? तो इसमें दोस्तों प्रकाश संश्लेषण में पौधे कार्बन डाइऑक्साइड गैस का अवशोषण करते हैं, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल की अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप कार्बोहाइड्रेट तथा ऑक्सीजन गैस का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि सबसे तेज संचरण करती है। तो ध्वनि जो है सबसे तेज संचरण करती है ठोस में। ध्वनि हवा की तुलना में ठोस में चार गुना अधिक तेजी से यात्रा करती है। ध्वनि ठोस पदार्थों के माध्यम से सबसे तेजी से यात्रा करती है। ऐसा इसलिए है क्योंकि एक ठोस में जो है अणुओं को एक दूसरे के खिलाफ पैक किया जाता है और जब कंपन शुरू होता है तो एक ठोस के अणु तुरंत टकराते हैं और संपीड़न लहर जो है तेजी से यात्रा करती है, जिसके कारण कि ठोस में ध्वनि काफी तेजी से यात्रा करती है। अगला प्रश्न है, एक सौर जल हीटर में एक सौर जल हीटर से गर्म जल प्राप्त नहीं हो सकता। तो ये जो है दोस्तों बादल छाए हुए दिन पर ऐसा होता है। सोलर वाटर हीटर को एक छत या खुली जगह पर स्थापित किया जाता है, जहां इसे सूरज की रोशनी बिना किसी रुकावट के मिल सकती है और सूरज से ऊर्जा का उपयोग फिर पानी को गर्म करने और इसे एक इंसुलेटेड टैंक में स्टोर करने के लिए किया जाता है। यह सिस्टम बिजली की आपूर्ति से जुड़ा नहीं है। सौर जल हीटर में पानी गर्म तब नहीं होता है जबकि बादल छाए हुए हों। उस समय सौर जल हीटर को सूर्य की किरणें ठीक से नहीं मिल पाती है, जिसकी वजह से यह जो है गर्म नहीं हो पाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, आपतन का कोण इनके बीच का कोण है। तो आपतन का कोण जो है दोस्तों यह सतह पर अभिलंब तथा आपतित किरण के बीच का कोण है। जब कोई भी किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने मार्ग से कुछ भटक जाती है। ठीक है, पहले माध्यम में अभिलंब तथा आपतित किरण के बीच बने कोण को आपतन कोण कहते हैं और परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच बने हुए कोण जो होते हैं उसके, उसे जो है परावर्तित कोण कहते हैं। इसको आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एमसीबी जो लघु पथन के मामले में वैद्युत की पूर्ति को काट देता है, काम करता है। तो ये जो है दोस्तों काम करता है धारा के चुंबकीय प्रभाव पर। धारा के चुंबकीय प्रभाव पर एमसीबी कार्य करता है, जो कि लघु पथन के मामले में वैद्युत की आपूर्ति को नष्ट कर देता है, यानी काट देता है। अगला प्रश्न है, आजकल सड़कों पर रोशनी के लिए प्रायः पीले लैंपों का प्रयोग किया जाता है। निम्न में से किस गैस का प्रयोग इन लैंपों में किया जाता है? तो इसमें से सोडियम लैंप का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। वाष्प लाइट आयनीकृत सोडियम का उपयोग electric discharge lamp, street lighting और अन्य रोशनी के लिए किया जाता है। नियोन का जो है उपयोग दोस्तों उच्च वोल्टेज के संकेतक और स्विचिंग गियर, लाइटनिंग आरेकर्स और डाइविंग उपकरण, लेजर आदि बनाने में किया जाता है। रासायनिक उद्योग के लिए नाइट्रोजन महत्वपूर्ण है। इसका उपयोग उर्वरक, नाइट्रिक एसिड और नाइलॉन रंजक और विस्फोटक बनाने में किया जाता है। हाइड्रोजन गैस की अगर बात करें दोस्तों तो हाइड्रोजन गैस का उपयोग किया जाता है हैबर अमोनिया प्रक्रिया और वसा तेलों के हाइड्रोजनीकरण में। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्न में से किसका उपयोग विस्फोटक के रूप में किया जाता है? तो विस्फोटक के रूप में नाइट्रोग्लिसरीन का उपयोग किया जाता है। नाइट्रोग्लिसरीन जो है एक विस्फोटक तरल है जिसे पहली बार 1846 ईस्वी में 1846 में नाइट्रिक और सल्फ्यूरिक एसिड के मिश्रण के साथ ग्लिसरॉल का उपचार करके बनाया गया था। अल्फ्रेड नोबेल ने नाइट्रोग्लिसरीन को एक विस्फोटक के रूप में बेहतर बनाने के लिए कड़ी मेहनत की, जिसका उपयोग रॉकिंग और खनन में किया जाता है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न है हमारा, न्यूक्लियॉन का मान होता है। तो न्यूक्लियॉन का जो मान होता है ये होता है न्यूट्रॉन एवं प्रोटॉन की संख्या के बराबर।
रासायनिक विज्ञान के अनुसार न्यूक्लियॉन एक नाभिक में मौजूद न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या के बराबर होते हैं, यानी कि किसी भी परमाणु की द्रव्यमान संख्या को परिभाषित करते हैं। ठीक है। जलीय NaCl का विद्युत अपघटन उत्पन्न करता है। अगला प्रश्न है हमारा, जलीय NaCl यानी सोडियम क्लोराइड का विद्युत अपघटन क्या उत्पन्न करता है? तो ये उत्पन्न करता है दोस्तों क्षारता। जब एक विद्युत धारा को केंद्रित सोडियम क्लोराइड के घोल से गुजारा जाता है तो ऋणात्मक इलेक्ट्रोड में हाइड्रोजन गैस बनती है और पॉजिटिव इलेक्ट्रोड में जो है क्लोरीन गैस बनता है और सोडियम हाइड्रोक्साइड का एक घोल भी बनता है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है दोस्तों यह क्षार होता है, तो ये क्षारकता दिखाएगा। अगला प्रश्न है, नाइट्रोजन गैस के अणु में निम्न आबंध है। तो नाइट्रोजन गैस में जो है त्रिसहसंयोजी आबंध पाया जाता है। नाइट्रोजन गैस में दो नाइट्रोजन के परमाणु पाए जाते हैं। नाइट्रोजन एक अधातु है जिसके पास आखिरी कक्ष में पाँच इलेक्ट्रॉन होते हैं तथा इसकी संयोजकता तीन होती है, इसलिए यह दूसरे नाइट्रोजन के साथ त्रिसहसंयोजी बंध बनाता है और स्थिर हो जाता है। ठीक है, यह एक हल्का अणु है जिस वजह से ही यह वातावरण में पाया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मैग्नीशियम रिबन एक चमकदार सफेद लौ के साथ जलता है और सफेद पाउडर में परिवर्तित होता है। इस सफेद पाउडर का रासायनिक नाम क्या है ये बताना है। तो इस सफेद पाउडर का रासायनिक नाम है मैग्नीशियम ऑक्साइड। मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाने के लिए हवा में मैग्नीशियम रिबन जलाना संयोजन प्रतिक्रिया का एक उदाहरण है। जब मैग्नीशियम धातु जलता है तो यह हवा में पाए जाने वाले ऑक्सीजन के साथ मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है और इस यौगिक को बनाने के लिए ऑक्सीजन और मैग्नीशियम एक रासायनिक प्रतिक्रिया से आयोजित होते हैं। जलने के बाद यह मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है जो कि एक सफेद पाउडर की तरह होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, ऑक्सीकरण के लिए कौन सा प्रक्रम सही है? तो ऑक्सीकरण के लिए जो है यह विद्युत धनी तत्व का निकलना जो है ऑक्सीकरण की प्रक्रिया के दौरान क्या-क्या होती है? तो ऑक्सीजन का जुड़ना होता है, हाइड्रोजन का निकलना होता है। या तो ऑक्सीजन जुड़ेगा या फिर हाइड्रोजन निकलेगा या फिर इलेक्ट्रॉन निकलेगा या फिर ऑक्सीकरण संख्या में वृद्धि होगी, विद्युत धनी तत्व निकलेगा, ठीक है। तो इसमें से जो है दोस्तों विद्युत धनी तत्व का निकलना ये सही विकल्प है। अगला प्रश्न है हमारा, स्टेनलेस स्टील में निम्न में से कौन सा तत्व मौजूद नहीं है? तो स्टेनलेस स्टील में जो है टंगस्टन मौजूद नहीं है। स्टेनलेस स्टील में 15 से 20 प्रतिशत तत्व मौजूद होते हैं और लगभग 88 प्रतिशत जो है दोस्तों स्टील ऐसे होते हैं जिनका पुनः चक्रण किया जा सकता है। लोहे की तुलना में स्टील करीब 1000 गुना जो है अधिक मजबूत हो सकता है। स्टेनलेस स्टील की आयु भी लंबी होती है तथा इस पर जंग नहीं लगता है और न ही वह वायुमंडल तथा कार्बनिक और अकार्बनिक अम्लों से खराब होता है। तो काफ़ी सारी जो है अच्छी क्वालिटी होती है स्टील में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला प्रश्न है, नाभिकीय रिएक्टर में कौन सी ऊर्जा उत्पन्न होती है? तो इसमें जो है नाभिकीय ऊर्जा उत्पन्न होती है। नाभिकीय रिएक्टर में नाभिकीय ऊर्जा उत्पन्न होती है। ऊर्जा जिसे नियंत्रित नाभिकीय अभिक्रिया से उत्पन्न किया जाता है परमाणु ऊर्जा कहलाती है। वर्तमान में विद्युत उत्पादन के लिए जो है वाणिज्यिक संयंत्र जो है नाभिकीय विखंडन का उपयोग करते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहार राज्य की सीमाएँ घिरी हुई है, तो ये घिरी हुई है तीन राज्यों से। अगला प्रश्न है, बिहार के किस कृषि जलवायु क्षेत्र में सबसे अधिक जिले हैं? तो इसमें जो है उत्तर से पश्चिम जो है सबसे अधिक जिले हैं कृषि वाले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीपीसीएल ने उत्सर्जन को कम करने और किस वर्ष तक अपने शुद्ध शून्य लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए डीजल इथेनॉल मिश्रण विकसित किया है? तो इसमें जो है 2040 तक का टारगेट रखा गया है दोस्तों। सार्वजनिक क्षेत्र की तेल विपणन कंपनी बीपीसीएल ने उत्सर्जन को कम करने के लिए इथेनॉल डीजल मिश्रण विकसित किया है। यह कदम 2040 के अपने शुद्ध शून्य लक्ष्य के अनुरूप है। कंपनी के अनुसार बीपीसीएल के अनुसंधान एवं विकास केंद्र ने एक सौ चौंसठ पेटेंट, एक सौ चौंसठ संख्या ध्यान में रखिएगा, एक सौ चौंसठ पेटेंट दायर किए हैं और सत्तासी पेटेंट जो है दोस्तों कई देशों में दिए गए हैं। सत्रह प्रौद्योगिकियों या फिर उत्पादों कह लें का अब तक व्यवसायीकरण, व्यवसायीकरण किया जा चुका है। बीपीसीएल जो है अपने परिचालन में विविधता लाने के लिए अन्य उत्पादों के बीच पेट्रोकेमिकल्स और टिकाऊ विमानन ईंधन पर भी ध्यान केंद्रित कर रहा है। ठीक है, अगला प्रश्न है, बांद्रा बारसोवा समुद्री पुल का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? तो ये जो है दोस्तों वीर सावरकर के नाम पर रखा जाएगा। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने घोषणा की है कि मुंबई में बांद्रा से बारसोवा समुद्री मार्ग का नाम जो है स्वतंत्र, अ, वीर सावरकर बांद्रा वारसोवा सागरी सेतु रखा जाएगा। एक बार नाम फिर से सुन लीजिए, इसका नाम स्वतंत्र वीर सावरकर बांद्रा वारसोवा सागरी सेतु रखा जाएगा। वह मुंबई में स्वतंत्र वीर विनायक दामोदर सावरकर की 140वीं जयंती पर आयोजित एक कार्यक्रम में बोल रहे थे। राज्य में अविश्वसनीयता वीरता कार्यों के लिए नया पुरस्कार जो है स्वतंत्र वीर सावरकर शौर्य पुरस्कार भी दिया जाएगा, इसकी भी घोषणा की जा चुकी है। अगला प्रश्न है दोस्तों, दिल्ली सल्तनत का सबसे बड़ा विस्तार किसके शासनकाल में देखा गया? तो दिल्ली सल्तनत का जो सबसे ज्यादा विस्तार देखा गया या मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में देखा गया। मोहम्मद बिन तुगलक इल्तुतमिश के बाद दूसरा सुल्तान था जिसने कि खलीफा से मान्यता प्राप्त करी थी। मोहम्मद बिन तुगलक भी अलाउद्दीन खिलजी की तरह साम्राज्यवादी था। दिल्ली के सुल्तानों में सबसे बड़ा राज्य मोहम्मद बिन तुगलक का था। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है? तो इसमें से जो दोस्तों मंजीरा है यह कृष्णा की सहायक नदी नहीं है। कृष्णा नदी भारत में पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला में उत्पन्न होता है। सहायक नदियों में कोयना नदी, भीमा नदी, कुंडली नदी, मालप्रभा, घाट प्रभा, येरेला, वारना, ये सब जो है इसकी सहायक नदी है, लेकिन मंजीरा जो है शामिल नहीं है। इसके अलावा दूध गंगा, महान, बिंदी नदी, मूसी नदी, ये सभी जो है इसकी सहायक नदियाँ हैं।
तो इन सभी का नाम आप ध्यान रखिएगा, ध्यान में। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी नदी धुआंधार जलप्रपात से संबंधित है? तो धुआंधार जलप्रपात जो है नर्मदा नदी से संबंधित है। धुआंधार जलप्रपात जबलपुर नगर के भेड़ाघाट क्षेत्र में नर्मदा नदी का जल काफी ऊंचाई से नीचे गिरने पर निर्मित होता है। जबलपुर में है यह, और यहाँ जलधारा के निकट खड़े होने पर गिरते हुए जल की जो फुहारें पड़ती है उसके कारण ही इस जलप्रपात का नाम धुआंधार जलप्रपात पड़ा है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मानव निर्मित रेशे का उदाहरण है? तो इसमें से रेयॉन जो है ये मानव निर्मित रेशे का उदाहरण है। मानव निर्मित प्रथम रेशा रेयॉन है। कृत्रिम सूत व सूत या रेशे जिन्हें प्राकृतिक रूप से नहीं बल्कि कृत्रिम रूप से निर्मित किया जाता है, जैसे कि rayon, nylon, terylene, Dacron, terene, ये सभी जो है मानव निर्मित रेशा है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ की फसल नहीं है? तो इसमें से गेहूँ जो है दोस्तों यह खरीफ की फसल नहीं है। बाकी बाजरा, धान और ज्वार खरीफ की फसल है। खरीफ की फसलों को पानी की अधिक आवश्यकता होती है, जैसे कि धान, ज्वार, बाजरा। ये फसलें वर्षा ऋतु यानी कि जुलाई से अगस्त में बोई जाती है और शरद ऋतु के प्रारंभ में यानी कि नवंबर में काट ली जाती है। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजा राम मोहन राय के विचारों के प्रचार प्रसार के लिए तत्वबोधिनी सभा की स्थापना इनमें से किसने की थी? तो तत्वबोधिनी सभा की स्थापना देवेंद्र नाथ टैगोर ने की थी। देवेंद्र नाथ टैगोर ने कलकत्ता में अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में 1839 में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की थी। इस सभा का उद्देश्य था धार्मिक विषयों पर चिंतन के तहत उपनिषदों के सार का प्रसार करना। अठारह सौ उनसठ में तत्वबोधिनी सभा का विलय ब्रह्म समाज में हो गया। 1859 में जो है अठारह सौ उनसठ में इसका विलय हो गया ब्रह्म समाज में। ठीक है दोस्तों, इसको भी आप ध्यान में रखिए, काफी इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, भारत में इनमें से किस बंदरगाह का नाम बदलकर दीन दयाल दीन दयाल बंदरगाह रखा गया है? तो ये जो है कांडला का नाम बदलकर रखा गया है। कांडला भारत के गुजरात राज्य के कच्छ जिले में स्थित देश का सबसे बड़ा बंदरगाह है। आयात निर्यात से पूरे विश्व के साथ जुड़ा हुआ है। कांडला का नाम बदल करके अब दीनदयाल बंदरगाह कर दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस प्रतिवर्ष किसकी स्मृति में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है पोखरण टू के, ठीक है। 11 मई उन्नीस में जो 1998 में आयोजित पोखरण परमाणु परीक्षण हुआ था शक्ति, इसी की वर्षगांठ को याद करने के लिए हर साल 11 मई को पूरे भारत में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। पोखरण परमाणु परीक्षण मई 1974 में किया गया था। पहला परमाणु परीक्षण का जो कूट नाम था, कोड नेम, वो था स्माइलिंग बुद्धा। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत सरकार ने राष्ट्रीय किसान नीति एनपीएफ को मंजूरी कब प्रदान की थी? तो इसको मंजूरी प्रदान 2007 में की गई, ठीक है। राष्ट्रीय कृषि आयोग की सिफारिशों और राज्यों के परामर्श पर आ, सरकार के द्वारा 6 अगस्त 2007 को राष्ट्रीय कृषक नीति को मंजूरी दी गई थी। राष्ट्रीय कृषक नीति में अन्य बातों के साथ साथ फार्म क्षेत्र के विकास के लिए संपूर्ण पहुंच प्रदान कर कर दी गई, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसने मौर्य प्रशासन में अध्यक्षों को विभिन्न विभागों के अधीक्षकों के रूप में उल्लेखित किया था? तो कौटिल्य ने किया था ऐसा। कौटिल्य का अर्थशास्त्र जो है दोस्तों, यह पंद्रह भागों और 180 उपभागों में विभाजित है और इसमें 6000 के लगभग श्लोक हैं। इसमें राज्य व्यवस्था, कृषि, न्याय एवं राजनीति आदि की विभिन्न पहलुओं पर विचार किया गया है। तो ध्यान में रखिए, काफी इंपॉर्टेंट है कौटिल्य के बारे में। तो इन्होंने ही विभिन्न विभागों के अधीक्षकों के रूप में प्रशासन के अध्यक्षों को उल्लेखित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the general theory of employment interest and money, the general theory of employment interest and money के लेखक कौन थे जिसने अर्थशास्त्र की एक अलग शाखा के रूप में माइक्रो इकोनॉमिक्स की नींव रखी? तो the general theory of employment interest and money पुस्तक के लेखक जो है दोस्तों, ये जॉन मेनार्ड कीन्स हैं, जे एम कीन्स नाम है इनका। माइक्रो इकोनॉमिक्स जैसा कि यह अपने आधुनिक रूप में है, अक्सर इसे जॉन मेनार्ड कीन्स के साथ शुरू करने और 1936 में उनकी पुस्तक आई थी एक The general theory of employment, interest and money के प्रकाशन के रूप में परिभाषित किया गया है। ठीक है, जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा जॉन मेनार्ड कीन्स। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी ने किस अधिनियम के विरोध में लोगों से 6 अप्रैल 1919 को एक दिन के लिए अहिंसक विरोध दर्शाने को कहा था? तो ये कहा था रॉलेट एक्ट के विरोध में। महात्मा गांधी जी ने रॉलेट एक्ट के विरोध में व्यापक हड़ताल का आह्वान किया। रॉलेट एक्ट गांधी जी के द्वारा किया गया राष्ट्रीय स्तर का प्रथम आंदोलन था। 24 फरवरी 1919 ईस्वी को इसी दिन जो है गांधी जी ने मुंबई में एक सत्याग्रह सभा का आयोजन किया था और इसी सभा में तय किया गया था कि और साथ में कसम लिया गया था कि रॉलेट एक्ट का विरोध सत्य और अहिंसा के मार्ग पर चलकर किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन को मिनी संविधान के नाम से जाना जाता है और जिसके तहत स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों को लागू किया गया था? तो ये जो है दोस्तों बयालीसवां संविधान संशोधन है। यह संशोधन इतना व्यापक था कि इसे लघु संविधान का नाम दिया गया है। आजाद भारत के लिए बनाया गया संविधान अधिक दिनों तक सुरक्षित नहीं रहा और समय के साथ ही संविधान में बदलाव की आवश्यकता हुई। भारतीय संविधान में पहली बार उन्नीस सौ इक्यावन में संशोधन किया गया था, इसको आप ध्यान में रखिएगा। सबसे पहला संशोधन जो है उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। अगला प्रश्न है, 5 मार्च 2019 को शुरू हुई प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना का लक्ष्य किसे लाभान्वित करना है? तो ये जो है दोस्तों असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों को लाभान्वित करने के लिए प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन पेंशन योजना को सरकार के द्वारा शुरू किया गया। इस योजना के माध्यम से असंगठित क्षेत्र के 60 साल की आयु पूरी करने वाले कामगारों को तीन हजार रुपये का न्यूनतम पेंशन प्रदान किया जाएगा। ये योजना रखा गया, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। हमारा अगला प्रश्न है, भारत के चौथे राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के जो चौथे राष्ट्रपति थे दोस्तों ये थे वाराहगिरी वेंकटगिरी, ठीक है। वीवी गिरी भारत के चौथे राष्ट्रपति थे। इनका पूरा नाम था वाराहगिरी वेंकटगिरी। ये भारत के पहले कार्रवाई कार्यवाहक राष्ट्रपति रहे थे और 1975 ध्यान में रखिएगा कि 1975 में उनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था 1975 में। तो इस प्रश्न के साथ ही दोस्तों हमने पूरा जीके और जीएस इस प्रैक्टिस सेट टू का कंप्लीट कर लिया है। वीडियो आपको अगर हेल्पफुल लगी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अपने दोस्तों में, अपने एजुकेशनल ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूँ आपसे अगले क्लास में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। जय हिंद।